सभी को नमस्ते। आज मैं आपको सांप्रदायिकता का अर्थ, कारण और एक गलत और झूठी विचारधारा भी कहूँगा, सिद्ध करूँगा गांधी जी के वक्तव्य द्वारा। सामान्य भाषा में जो सांप्रदायिकता का अभिप्राय राजनीतिक लाभ प्राप्त करने धर्म का दुरुपयोग करना है और हमारे देश की पराधीनता के समय अंग्रेज़ों ने फूट डालो राज करो की नीति का प्रयोग करते हुए, चलते हुए इसका बहुत ही विकास किया। सामाजिक सद्भावना को बिगाड़ने में उन्होंने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। कभी सिख, मुसलमान, हिंदू कहकर सीटों का विभाजन अलग अलग वर्ग मानना, अनेक प्रकार से उन्होंने कभी क्रिप्स मिशन जो उन्नीस सौ बयालीस में आया था, उसने भी बड़ी एक अभी अब मैं चर्चा करूँगा आपसे, बड़ी अपूर्ण व्याख्या की। गोलमेज सम्मेलन, कम्युनल अवार्ड 1930, 31, 32, तीन बार राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बोलते हैं। तो यानी जितनी भी उन्होंने इस तरह की बातें जो की, सभी प्रयास उनके ये थे कि भारत में सांप्रदायिकता बढ़े और राष्ट्रीयता भारत के विभिन्न धर्मों, वर्गों तथा जातियों के लोगों को आपस में जो बढ़ बढ़ रही थी, उनको जोड़कर एकता स्थापित करने का काम कर रही थी। सांप्रदायिकता गौण होती जा रही थी। तो अंग्रेजों ने फूट डालो राजगुरु नीति का प्रयोग करते हुए सांप्रदायिकता को एक शक्तिशाली शस्त्र के रूप में प्रयोग किया। राष्ट्रीय आंदोलन कमजोर हुए और अंत में धर्म के आधार पर देश का बंटवारा भी करवा डाला। तो सांप्रदायिकता राजनीतिक जो धर्म का दुरुपयोग करना होता है एक प्रकार से राजनीतिक लाभ प्राप्त करने के लिए, और ये गलत और झूठी अवधारणा भी है। सांप्रदायिकता की वास्तविकता सुननी जरूरी है कि सांप्रदायिकता एक गलत और, ये हम समझें पहले कि गलत और झूठी अवधारणा है। मुस्लिम धर्म को मानने वाले हो चाहे हिंदू धर्म के को मानने वाले लोग हों, एक ही कार्य करने वाले लोग एक दूसरे के ज़्यादा समीप होते हैं, उनके आर्थिक हित ज़्यादा करीब होते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म से संबंधित किसान हो, कर्मचारी हों, मजदूर हों। तो ये या संस्कृति की जब बात आए तो ये देखा गया कि जैसे लाहौर का पंजाबी हिंदू और पंजाबी मुसलमान, वो बंगाली हिंदू और बंगाली मुसलमान की ज़्यादा करीब है, क्योंकि उनकी संस्कृति भी मिलती है, वो अलग धर्म के मानने वाले हो सकते हैं। तो ये एक झूठी अवधारणा है कि उसका, उसकी व्याख्या करना। गांधी जी कहते थे जब, जब तक ये विकृत इतिहास पढ़ाया जाता रहेगा, पढ़ा, पढ़ाया जाता रहेगा, जब तक विकृत इतिहास, तब तक सांप्रदायिकता का अंत नहीं होगा। उन्होंने कहा भी था कि हमारे देश में जब तक सांप्रदायिक सद्भावना स्थायी रूप से जब तक नहीं लाई जा सकती, जब तक स्कूल कॉलेजों में इतिहास की पाठ्य पुस्तकों के ज़रिए इतिहास की बेहद विकृत विकृत व्याख्याएँ पढ़ाई जाती रहेंगी। तो आज ये प्रश्न भी हमारे सामने आया है कि जो युवा पीढ़ी जो इतिहास पढ़ रही है, उसमें इस तरह की कोई बातें जो बच्चों के दिमाग में सांप्रदायिकता जैसी चीज़ पैदा करती हों, गंदा जहर भरती हों, नफरत पैदा करती हैं, उस तरह के कोटेशंस को, उस तरह के अध्याय को हटा देना चाहिए, ताकि बच्चों में अच्छी मानसिकता पैदा हो, राष्ट्रीयता पैदा हो और सामाजिक सद्भावना पैदा करने का उनका मादा बढ़े। धन्यवाद।